अब देखो मैंने ये पूरा पेन टैब कनेक्ट भी कर लिया सिस्टम से, लेकिन यहाँ पे मैं पेन लेके जाता हूँ तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि कुछ भी मूव होता हुआ दिख नहीं रहा है। मैं वापस से माउस से देखता हूँ तो ठीक है, ये माउस तो मूव हो रहा है, अपना पेन टैब मूव नहीं हो रहा है। तो इसके लिए अपने को सबसे पहले करना क्या होगा, इसका ड्राइवर्स डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इसको ड्राइवर्स इसके साइट पे आप जाके इजीली डाउनलोड कर सकते हो। Wacom के ड्राइवर्स पे गया मैं यहाँ पे, सो ड्राइवर्स एंड डाउनलोड्स, यहाँ पे pen tablets, select products. So यहाँ पे यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ Wacom pen tablet Intuos Pro 2017 medium, ये वाला है, ये वाला, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे विंडोज़ के लिए चाहिए तो मैं कर लेता हूँ विंडोज़ के लिए डाउनलोड, कंफर्म डाउनलोड, स्टार्ट। यहाँ पे डाउनलोड का इंस्ट्रक्शन ये है, आपको डाउनलोड करना है, डबल क्लिक करके ओपन करना है, रन करना है, फॉलो द इंस्ट्रक्शन एंड उसके बाद सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। तो हम लोग वो कर लेते हैं, ठीक है। ये हमारा सॉफ्टवेयर, इसको करेंगे एक्सेप्ट। अब ये हमारा हो चुका है, तो हम लोग एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेते हैं। अब देखो सिस्टम हमारा रीस्टार्ट हो चुका है, अब सॉफ्टवेयर भी सारा इंस्टॉल हो गया है। अब देखो मैं ये जो पेन है ना, पेन को मैं यहाँ लेके आता हूँ तो देखो स्क्रीन पे हमारा पेन मूव, हमारा कर्सर मूव होता हुआ दिख रहा है। अब ये पेन पर टैब पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे एक पॉइंट दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा होगा और यहाँ पे एक पॉइंट दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट क्या है ना, यहाँ पे लेके जाओगे तो ये देखो कर्सर जो हमारा है वो इस कॉर्नर पे आएगा, इस कॉर्नर पे लेके जाओगे तो ये कर्सर हमारा इस कॉर्नर पे आ जाएगा, यहाँ पे ले जाने के बाद इस कॉर्नर पे आ जाता है और यहाँ पे ले जाने के बाद इस कॉर्नर पे आ जाता है। तो यही हमारा एरिया होता है काम करने का। देखो मैं ऐसा लेके जा रहा हूँ तो ये हमारा इस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। अब इस पेन टैब के अंदर तीन बटन होते हैं, एक ऊपर, एक यहाँ पे और एक ये वाला। ये बटन ही है समझो, जैसे यहाँ पे ऐसा क्लिक करोगे ना तो ये क्लिक का काम करता है, जैसे ही इसको टच कराओगे तो क्लिक का काम करेगा। जैसे कि मैं दिखाता हूँ ऐसा करके यहाँ पे मैं बस ऐसे देखो रिफ्रेश पे मैं यहाँ पे लेके गया, यहाँ पे क्लिक करूंगा तो वो क्लिक हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा तीन बटन हो गया, वन टू थ्री। अब ये देखो जैसे ही आप इंस्टॉल करोगे ना इसको तो ये हमेशा डिफॉल्ट में रहेगा, तो ये इस तरीके से बटन काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इसको आपको चेंज करना पड़ेगा। चेंज करने के लिए क्या कर सकते हो आप, उसके सेटिंग्स में जा सकते हो, wacom tablet प्रॉपर्टीज। अभी हमने जो ड्राइवर इंस्टॉल किया था उसी में आपको ये भी इंस्टॉल होकर आएगा। तो यहाँ पे तीन बटन दिख रहे हैं, एक दो तीन, ये आपको चूज कर सकते हो कौन सा। मैंने ऊपर वाला को चूज कर रखा है राइट क्लिक, ठीक है। मिडिल ये वाला को मैंने चूज कर रखा है मिडिल क्लिक, और ये वाला तो हमारा क्लिक है ही। तो इस तरीके से ये हो गया। दूसरा चीज़ क्या है कि ये हमारा जो टैब है ना, टैब में भी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ इतने सारे बटन्स हैं, ठीक है। तो ये बटन्स को भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो कि किसको क्या फंक्शन देना है। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे आप आ जाओगे तो ये देखो चेंज सेटिंग है, यहाँ से आप कुछ और चूज़ कर सकते हो या फिर कोई की दे सकते हो शॉर्टकट कीबोर्ड का, ठीक है। तो यहाँ पे कीबोर्ड का कौन सा अंडो रीडो ये सब दे सकते हो, कंट्रोल जेड ये जो होता है या कंट्रोल शिफ्ट जेड, और और भी बहुत सारे कोई एक जैसे एक्स वाई जो भी देना चाहते हो वो की दे सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये है, ये हमने सेटअप कर लिया। फिलहाल इसको हम लोग कट करते हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे कि हम लोग इसको मेनली सिलाउट में कैसे यूज़ करेंगे, सिलाउट या फिर न्यूक में। न्यूक में भी आप यूज़ कर सकते हो इजीली, सिलाउट में। फिलहाल मैं सिलाउट में Roto करके देखता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा एक इस तरह का शॉर्ट है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, एक Roto नोड लेते हैं। Roto नोड, अब देखो ये काम कैसे कर रहा है, पहले इसको समझते हैं, ठीक है। जहाँ पे ले जाएंगे वो वहाँ पे जाएगा, जैसे हमारा माउस जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे ले जाकर यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, मैं कीबोर्ड से टैब प्रेस करके Roto सर्च कर लेता हूँ। Roto सर्च किया, इसको मैंने यहाँ पे ऐसे कनेक्ट कर लिया। इस पर डबल क्लिक करूंगा, आप देखो डबल क्लिक कैसे काम करता है, इसको दो बार ऐसे जल्दी जल्दी करना पड़ता है तो ये डबल क्लिक काम करता है। सिंपली हमने Roto ले लिया। Roto draw करना भी ईजी है, आप जैसे माउस से लेते हो यहाँ पे ऐसे बीस प्लान में लेता हूँ, और अब इसको जूम करना है। जूम करने के लिए आप प्लस या माइनस की यूज कर सकते हो। दूसरा, अगर पेन टैब से जूम करना है, आप शिफ्ट होल्ड करो कीबोर्ड का, ये मिडिल वाला जो बटन है, मिडिल क्लिक मैंने इसको असाइन कर रखा है, तो मिडिल वाला मैं प्रेस करके बस इसको टच नहीं कराऊंगा, क्लिक करके बस ऊपर लेके जाऊंगा तो ये जूम हो जाएगा, ये जूम आउट हो जाएगा। देखो बहुत ईजी है शिफ्ट होल्ड करके। अगर मैं कंट्रोल होल्ड करके सेम वही काम करता हूँ मिडिल क्लिक करके, तो देखो ये हम अलग वाले फ्रेम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से फिलहाल मुझे जूम करना था, मैं जूम कर लिया। यहाँ से अब draw करना है तो draw करने के लिए क्या करेंगे, हमने टूल्स ले रखा है ऑलरेडी, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे जैसे नीचे अगर टच कराएंगे तो एक क्लिक हो जाएगा, फिर टच कराएंगे क्लिक हो जाएगा, टच कराएंगे क्लिक हो जाएगा। तो इस तरीके से टच करा करा के आप ऐसे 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 draw कर सकते हो। देखो ये हमारा draw हो गया। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करना है ऐसा करके, ऐसे मैंने एक टच कराया, ऐसा करके ऐसे खींच दिया, तो ये इस, इस तरीके से सेलेक्ट हो गया। मैं ट्रांसफॉर्म टूल ले लेता हूँ, ठीक है। दूसरा फ्रेम्स पे आया तो दूसरा फ्रेम्स आने के लिए मैं कंट्रोल होल्ड करके मिडिल क्लिक करके ऐसे यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इसको मुझे उधर लेके जाना है, मैंने क्यू प्रेस किया और मैंने इस तरीके से यहाँ पे ऐसे रख दिया, ठीक है। यहाँ से मैंने इस तरीके से ट्रांसफॉर्म से सेट कर लिया।
ऐसे एंड ऐसे, ठीक है। और आपको अगर और डिटेल में इसको एडिट करना है तो ऐसे पर पॉइंट सेलेक्ट करके आप ऐसे मूव करा सकते हो। तो ये बिल्कुल माउस के जैसा ही है, आपको ज़्यादा कुछ फील अलग लगेगा नहीं, बस आदत की बात है, आपको माउस की आदत है तो इसको शुरू शुरू में यूज़ करना थोड़ा मुश्किल होने वाला है, ठीक है। अब मैं दूसरा फ्रेम्स पे जाता हूँ, यहाँ पे ऐसे मैंने यहाँ पे इसको रख दिया, यहाँ पे मैं ई प्रेस करके थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखो बिल्कुल सेम माउस जैसा ही काम कर रहा है, आपको कुछ करना नहीं है। आप पर, पर प्रॉपर एक पॉइंट तो हटाना चाहते हो, देखो मैं इसको ऐसे करके ऐसा सेलेक्ट करता हूँ, ऐसे करके ऐसे कर सकता हूँ, देख रहे हो यहाँ पे क्लिक करके। तो ये सिंपल सेम सेम माउस जैसा ही है, ठीक है। फिलहाल मैं अगर पेंट भी करना चाहूँगा तो एक पेंट नोड लेता हूँ, पेंट नोड, ठीक है। यहाँ से मैं इसको करता हूँ कनेक्ट। अब देखो Roto हम लोग कर रहे थे तो हमें तो ज़्यादा ये प्रेशर इसका कितना देना उस पर ये डिपेंड नहीं कर रहा था, लेकिन अब हमें करना है पेंट। तो पेंट जो होता है ना वो प्रेशर पे डिपेंड करता है। जैसे कि मैं देखो अभी एक ब्रश कोई लेता हूँ, जैसे कि हमारा ये कोई एक कलर का मैं ब्रश लेता हूँ, ऐसे चलाऊंगा तो देखो इस तरीके से चल रहा है, ठीक है। वैसे मैं क्लोन लेता हूँ, क्लोन को बड़ा करने के लिए मैं बड़ा थोड़ा सा कर लेता हूँ, कंट्रोल होल्ड करके करते हैं तो कंट्रोल होल्ड यहाँ से ऐसे यहाँ पे अगर हम टच करेंगे तो क्लिक हो गया, उसके बाद लेफ्ट और राइट करेंगे तो इस तरीके से बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं, शिफ्ट से ऐसा करके ऐसे हम लोग सोर्स ले सकते हैं, हो गया। अब देखो मैं हल्का सा ऐसा अगर चला रहा हूँ तो देखो हल्का हल्का बिल्कुल ये पेंट कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल कम ओपेसिटी लेकर पेंट कर रहा है। वही अगर मैं जो ज़्यादा ओपेसिटी से पेंट कर रहा हूँ तो मैं इसको क्लिक करके ज़्यादा जोर से प्रेस करके ऐसे करूंगा, देखो अब ये ज़्यादा ओपेसिटी से पेंट कर रहा है। तो ये देखो बिल्कुल माउस जैसा ही ये भी काम करेगा, आपको बस इस पर कंट्रोल सही होना चाहिए, ठीक है। मैं जनरली मैं जनरली क्या है ना, ये PenTab यूज़ करना पसंद नहीं करता हूँ, मुझे माउस बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मेरी आदत हो गई है माउस से। अब इसको लेके लेके मैं जब भी ट्राई करने बैठता हूँ ना तो मेरा स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता है। अब स्पीड स्लो हो जाता है तो उतना काम नहीं हो पाता है ना। तो अगर मुझे ऐसा रहता है कि नहीं PenTab ही यूज़ करना है तब यूज़ करते करते आदत हो जाती है, लेकिन मेरे पास अभी ऑप्शंस हो गया है ना, माउस है, तो इसलिए मैं माउस ही यूज़ करता हूँ, तो PenTab मैं उतना यूज़ नहीं करता हूँ। इस तरीके से देखो बिल्कुल माउस जैसा काम कर रहा है, तो ज़्यादा कुछ है नहीं, यही था हमारा, ठीक है। यहाँ पे देखो जूम इन जूम आउट, इससे भी ऐसा कर सकते हैं हम लोग। देखो जूम आउट कर रहे हैं यहाँ से ऐसा करके, जूम इन करने के लिए मैं ऐसा कर लूँगा, तो ये भी एक तरीका है। एक चीज़ मैं बता दूँ, ये जो PenTab होता है ना, इसके आगे एक टिप होता है। टिप हम लोग ऐसे ऐसे यूज़ करते करते ये घिस जाता है ये टिप। अब ये जब घिस जाता है ना तो हमारा टिप का बहुत सारा वो आता है, तो हमारे पास बहुत सारा टिप्स भी होता है। लाइक आप नया इस तरह का लोग है ना तो इस तरह से आपको ये भी मिलेगा, इसमें बहुत सारे टिप्स रहते हैं, ठीक है। ये तो आपका स्टैंड का काम ऐसे करता ही है। दूसरा क्या होता है, इसके अंदर इसको ऐसे खोलोगे ना तो ये देखो इस तरीके से बहुत सारे अलग अलग इसके आगे के टिप्स हैं, ठीक है। अब इसको चेंज कैसे करते हैं वो मैं दिखाता हूँ। चेंज करने के लिए पहले हमको इसको निकालना होगा। निकालने के लिए हम लोग यहाँ पे ऐसे प्रेस करके थोड़ा सा टिल्ट करके ऐसे खींचेंगे, तो देखो ये निकल गया इस तरीके से। इसको मैं फिलहाल साइड कर देता हूँ। देखो और भी मेरे ब्लैक कलर्स के टिप्स हैं, तो मैं इसको कैसे करूँगा, सिंपली ऐसे निकालूंगा। ये वाला टिप मैंने निकाला, यहाँ पे रखा, इस टिप को बस इसके आगे ऐसा करके ऐसा लगा के ऐसा ऐसे प्रेस कर देना है। ये देखो अब हम लोग इसको ऐसे यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, ठीक है। वापस से मैं इसको रख देता हूँ फिलहाल, क्योंकि मैं यूज़ कर रहा हूँ ये वाला, तो मैं इसको वापस कर देता हूँ। ये हमारा निकल गया, मैं इसको कर देता हूँ वापस से यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। ये हमारा हो गया। मैं इसका ढक्कन जो है वापस से ऐसे लगा देता हूँ। तो वापस से मैं ये लगा देता हूँ अपना निब, ये लग गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये काम होता है, ठीक है। आप चाहो तो न्यूक में भी सेम यूज कर सकते हो। जैसे हमें न्यूक को ओपन करना है, ओपन करने के लिए डबल क्लिक करना होता है। डबल क्लिक करने के लिए आप यहाँ पे ले जाके ऐसा डबल टैप करोगे ना तो ये हमारा ऐसा ओपन होने लगेगा, ठीक है। राइट क्लिक करने के लिए ऊपर वाला मैंने सेट किया, तो ऐसा मैं यहाँ पे ऊपर इस पर टच नहीं करा रहा हूँ, ऊपर ही ऐसे रख के क्लिक कर रहा हूँ और क्लिक आ, क्लिक करने के बाद ऐसे क्लिक करूंगा रिफ्रेश हो जाएगा। देखो अब ये हमारा न्यूक हो गया, ठीक है। मैं इसको यस करता हूँ तो इस तरीके से हमारा कुछ आ गया। अब कोई भी एक रिसेंट प्रोजेक्ट ओपन करना है तो मैं रिसेंट प्रोजेक्ट्स ओपन कर देता हूँ, ठीक है। ये वाला मैंने ओपन किया, देख रहे हो यूज़ करना कितना इजी है इसको, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं। हाँ एक और, ये थोड़ा महंगा वाला है ना तो इसको पीछे ऐसा टिप भी है, एक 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 और बटन है इसमें, एक और है, ठीक है। तो इस पर हम लोग जैसे फोटोशॉप में यूज़ करते हैं इसको, तो क्या करते हैं ये वाला हम लोग ब्रश के लिए यूज़ कर लेते हैं, और जैसे इसको पीछे ऐसे करते हैं ना तो देखो यहाँ पे भी काम कर रहा है, लेकिन इसको हम लोग असाइन करते हैं रबर इरेजर। तो ऐसे हम लोगों ने पेंट किया, ठीक है, ऐसा करके ऐसे इरेज किया उसको। तो इस तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं। अब मैं यहाँ पे देखता हूँ पेंट ब्रश लेके, ठीक है, यहाँ पे मैं आ गया। यहाँ पे जूम इन जूम करने के लिए क्या करेंगे, शिफ्ट होल्ड करके ऐसे इसको मिडिल क्लिक करके और उसके बाद क्लिक भी करके ऐसा करेंगे तब यहाँ पे जूम होगा। यहाँ पे थोड़ा सीन अलग है, ठीक है। इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा डाउन कर लेता हूँ ओपेसिटी। देखो यहाँ भी मैं उसी तरीके से पेंट कर सकता हूँ।
सेम वैसा ही फील है। अब देखो पीछे वाला जो है ना, पीछे वाला मैं घुमा के अगर ऐसे करता हूँ तो ये अभी भी मेरा ब्रश ही काम कर रहा है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये इरेजर काम करने लगेगा। तो वो सब हम लोग बाद में असाइन कर सकते हैं, जैसे फोटो एक एक जो टूल्स होता है ना, जैसे फोटोशॉप हो गया उसके लिए, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, न्यूक में तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसी तरीके से काम, देखो यहाँ पे आप देखो मैं हल्का सा रख के ऐसे चला रहा हूँ ना तो बहुत हल्का पेंट हो रहा है, दिख रहा है। मैं ज़्यादा प्रेस, अब देखो हल्का सा ऐसे चला के धीरे धीरे प्रेशर बढ़ाता जाता हूँ, तो देखो इस तरीके से ओपेसिटी के साथ ये खेल रहा है, ठीक है। तो यही है था हमारा PenTab, ठीक है। ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें, तो जिनको यूज़ करना है आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये वाला PenTab तो काफ़ी महंगा आता है, बीस या पच्चीस का होगा ही ये, और छोटा भी आता है लाइक एट थाउजेंड और फोर सिक्स थाउजेंड का कुछ, वो भी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अलग अच्छी अच्छी कंपनी का, जैसे wacom का आ गया आपका, इंटस का भी अच्छा रहता है, तो जो मन करे वो यूज़ करो अगर जिनको करना है। मैं अपनी बात बताता हूँ, मेरे को माउस से ही करना ज़्यादा अच्छा लगता है, मेरी आदत माउस पे है तो मैं माउस ही यूज़ करना पसंद करता हूँ। और बस यही था वीडियो में, आपको अच्छा लगा हो तो बताओ कमेंट करके कि अच्छा लगा है, ठीक है। और देखते रहो Roto and Paint Academy YouTube channel, subscribe करना भूलना मत जिन्होंने नहीं सब्सक्राइब किया, और।